आज हम आ गए हैं कुलफी के एक ठेले पर, जहां बनाई जाएगी रबड़ी कुलफी बिलकुल देसी स्टाइल में, जहां पहले तो स्टील या अलुमिनियम से बने ऐसे साचों में दूद, खोया, ड्राइफ रूट्स और चीनी से बना ये घोल ऐसे भरा जाता है, जिसके ब जानते हैं कि बरफ में नमक मिलाने से वो पिघलती क्यों नहीं, हमें नीचे कॉमेंट कर जरूर बताईएगा, अब पेपर से बरफ को ढखने के बाद इस पर सांचों को पकड़ने के लिए एक ट्रे लगाई जाएगी, और हर कुलफी के सांचे को फिट करने के लिए इन मे सुराख भी किये जाएंगे, ये शायद आपको दिखने में आसान लगे, पर असल में ये काफी लंबा और महनत भरा काम है, जहां एक इनसान सांचों के लिए सुराख करता है, तो वहीं दूसरे जनाब सांचों को ट्रे में बारी-बारी से फिट करते जाते हैं, इसी तरह स कितना भी चम्मच यूज कर लो, कुलफी को खाने का असली मजा तो इनहीं पकड़ कर आता है, ये सेम प्रोसेस दिन भर में कई बार दोहराई जाती है, लोग आते जाते हैं, कुलफी के सांचे खाली होते जाते हैं, और उन्हें दोबारा भर कर इस बरफ के बिस्तर में 20 मिनिट तक रखी जाएगी, जिसके बाद मातर 20 रुपे में आप इस थंडी कुलफी का आनन्द उठा सकते हैं, पहले हर जगह पर देख लेगा कैसा कैसा चल रहा है, उसके बाद एक जगह प्रिट हो जाएगा, तो गाइज अभी हमारी रबडी कुलफी जो अभी सटल होने के लिए रखी गई है, यह फ्रीज होगी है, आईए, भाया से उनकी दुकान का अड्रेस और टाइमिंग भी जान लेते हैं, तो अगली बार जब आपको गर्मी सता आए, तो कुलफी ट्राय करना मत भूलिएगा, ऐसी ही मज़ेदार और स्वादिश्ट वीडियोज के लिए वी आर फूरीज को फॉलो करें, हम जल्द लोटेंगे एक नई वीडियो के साथ,